इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे कि Monday का ट्रेडिंग सेशन कैसा रह सकता है, क्योंकि वो एक तारीख से पहले का ट्रेडिंग सेशन है और एक तारीख को आना है बजट, और बजट एक कह सकते हैं न्यूट्रल टू पॉजिटिव रह सकता है, because आपको पता है यहाँ पे कि फाइव स्टेट्स के इलेक्शंस हैं जिसमें यूपी सबसे इम्पोर्टेंट रहता है। तो शायद यहाँ पे इलेक्शन से पहले बीजेपी सरकार कुछ नेगेटिव में नहीं डालना चाहिए बजट में। तो क्या Monday का ट्रेडिंग सेशन एक पॉजिटिव ट्रेडिंग सेशन रहेगा, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं पे और समझते हैं यहाँ पे Monday का ट्रेडिंग सेशन कितना इंपॉर्टेंट रह सकता है, क्योंकि वो बजट से पहले का ट्रेडिंग सेशन होगा और नॉर्मली एक दिन पहले क्या होता है, जो पोजीशंस होती हैं बजट के अकॉर्डिंग यहाँ पे प्लान करने की कोशिश करते हैं ट्रेडर्स, तो उसको हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे।
डाटा
तो देखते हैं Option Chain में, निफ्टी के Option Chain में कैसा डाटा बना हुआ है। तो सबसे पहले देखो, अगर हम आज की क्लोजिंग की बात करें तो अराउंड निफ्टी जो क्लोज हुआ है सत्रह हज़ार एक सौ छः पे यहाँ पे आके क्लोज हुआ है। आपको सेकंड हाफ में एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है because of जो यूरोपियन फ्यूचर्स थे वो नेगेटिव खुले और यूरोपियन मार्केट नेगेटिव खुलने की वजह से डाउ जोन्स भी ऊपर से डाउ फ्यूचर स्लिप हुआ, उसके साथ साथ हम भी स्लिप हो गए थे। अगर यहाँ पे हम Option Chain को समझें तो हम देखते हैं सत्रह हज़ार के आसपास कैसा डाटा बना हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम अंडरस्टैंड करते हैं सत्रह हज़ार की के लेवल को। तो सत्रह हज़ार की जो आपको पुट दिख रही है वहाँ पे आपको करीब 17.4 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है और कॉल पे आपको कितना दिख रहा है, 9.6 लाख का ओपन इंटरेस्ट। सत्रह हज़ार सौ की बात करते हैं तो यहाँ पे 11.2 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है पुट साइड पे, और कॉल साइड पे आपको 9.8 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। सत्रह हज़ार दो सौ पे आपको चौदह लाख का ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड पे है और पुट साइड पे आपको दस लाख का है। इवन सत्रह हज़ार तीन सौ पे आपको तेईस लाख का ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड पे दिख रहा है, जो कि अगर कंपेयर करें नीचे के सारे लेवल से सबसे हाईएस्ट है, मतलब एक बड़ा फिगर है यहाँ पे। और पुट साइड पे आपको सिर्फ ग्यारह लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि मार्केट ये एक्सपेक्टेशंस लगा रहा है कि जो बजट होगा वो न्यूट्रल टाइप का होगा और मार्केट कोई बड़ा मूव नहीं देगा। इसीलिए यहाँ पे जो पोजीशंस हैं आपको दिख रहा है सत्रह पाँच सौ पे आपको छब्बीस लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है कॉल साइड पे, और पुट साइड पे आपको सिर्फ थ्री पॉइंट सेवन लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। एक ये भी चीज़ हम जस्टिफाई कर सकते हैं कि यहाँ पे ट्रेडर्स बजट से पहले शायद पोजीशन नहीं बनाना चाह रहे हैं, क्योंकि लास्ट बजट में आपको पता है क्या हुआ था, bank Nifty आठ परसेंट शॉर्टअप हुआ था इंट्राडे में। तो इसीलिए शायद यहाँ पे लोगों को ये लग रहा है कि चलो बजट आने देते हैं, उसके बाद ही हम पोजीशन प्लान करेंगे। इसीलिए जो ऑप्शन में जो डाटा दिख रहा है वो काफ़ी ज़्यादा कम दिख रहा है, क्योंकि आज के दिन में तो ठीक-ठाक डाटा बन जाता था, बट अभी यहाँ पे कम दिख रहे हैं। बट प्रीमियम स्टिल अभी भी काफ़ी ज़्यादा हाई है। आप देखो सत्रह हज़ार का शॉर्ट स्ट्रेडल आप देखो, सत्रह हज़ार सौ का शॉर्ट स्ट्रैडल देखो आपको यहाँ पे देखो दो सौ चवालीस रुपये का कॉल है और करीब करीब दो सौ चौबीस रुपये की यहाँ पे पुट है। ऑलमोस्ट कंपेयर किया जाए तो 460 पॉइंट का प्रीमियम है अप्रॉक्सीमेट, यानी अगर कोई इस स्ट्रैडल को बेचता है तो कितने पॉइंट तक वो सेफ़ है, नीचे अराउंड सोलह हज़ार छः सौ तक सेफ़ है, ठीक है, यहाँ तक वो सेफ़ रहेगा, ऑलमोस्ट यहाँ तक सेफ़ रहेगा और ऊपर करीब करीब सत्रह हज़ार पाँच सौ छः सौ तक वो सेफ़ ही रहेगा, उसको ज़्यादा बड़ा लॉस नहीं होगा, ठीक है। और अगर मार्केट ने कोई बड़ा मूव नहीं दिया तो गारंटीड है कि ये ऑप्शन दोनों साइड के ऑप्शंस ये तेज़ी से करीब सत्तर सत्तर रुपये तक घट सकते हैं ईजिली, इवन साठ साठ रुपये तो बहुत ईजिली घट सकते हैं। इसीलिए यहाँ पे ये प्रीमियम है, because event से पहले आईवीज ज़्यादा होती हैं और जैसी आईवी क्रैश होंगी तो ये प्रीमियम घट जाता है। बट फिर भी यहाँ पे अगर वन वे मूव आ गया, निफ्टी तीन परसेंट चार परसेंट मूव कर गया तो ये ऑप्शन एक साइड का डबल हो जाएगा, एक साइड का आधा हो जाएगा, ये चीज़ समझ लीजिए। तो जो भी साइड मूवमेंट होगा उस साइड का ऑप्शन आपको एक अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। बहुत से लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि एट द मनी का कॉल और पुट बाय कर लेते हैं और अगर चार पाँच परसेंट का मूव आ गया तो वो एक अच्छा प्रॉफिट बना के दे देता है, क्योंकि दूसरी साइड का प्रीमियम इतनी तेज़ी से नहीं गिरेगा जितनी तेज़ी से एक साइड का बढ़ेगा। तो ये चीज़ यहाँ पे क्लियरली समझ लीजिए। अब अंडरस्टैंड करते हैं चार्ट को। चार्ट को अगर हम देखें यहाँ पे तो चार्ट पे सबसे पहले हम देखेंगे कि निफ्टी का डे चार्ट क्या बोल रहा है फ़िलहाल। देखो निफ्टी का अगर डे चार्ट देखा जाए तो नीचे से काफ़ी अच्छी हमें रिकवरी देखने को मिली थी, आज ऊपर से एक अच्छा सेल ऑफ देखने को मिला है। तो एक पर्टिकुलर रेंज हमें स्टिल अभी भी दिख रही है। वो रेंज अगर मैं यहाँ पे पंद्रह मिनट के चार्ट पे आपको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करूँ तो ये देखो सबसे पहले यहाँ पे आवरली चार्ट पे एक रेजिस्टेंस था, एग्जैक्टली इसने उसी लेवल पे रेजिस्टेंस लेता हुआ दिखाई दिया है। ये देखो यहाँ पे हमारा ब्रेकआउट आया था, ये देख रहे हो, ये आप, ये हमारा ब्रेकआउट था जब हमने लास्ट ये मूवमेंट दिया था, तो एग्जैक्टली इसने रेजिस्टेंस भी इसी लेवल पे लिया है और नीचे ये कंटिन्यूसली इस लेवल पे सपोर्ट ले रहा है। तो कहीं ना कहीं हमारे पास जो अब एक चैनल बना हुआ है वो ये ही चैनल है, ठीक है ना। ये अब इस चैनल का ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन हमें बताएगा कि मार्केट किस साइड बड़ा मूव दे सकता है। तो ये चीज़ आप क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए। अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा और इसको देख सकते हो आप, इसने एग्जैक्टली इसी लेवल पे कंटिन्यूसली कामकाज करने के बाद जैसे ही यूरोपियन फ्यूचर्स नेगेटिव खुले तो यहाँ पे डाउ फ्यूचर नेगेटिव हुआ, तो ये स्लाइटली प्रॉफिट बुकिंग आ गई है। नीचे के लेवल पे आपके पास यही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है जो कि है सोलह हज़ार आठ सौ का, इसके नीचे जाएगा तो ही हम यहाँ पे एक बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी। अदरवाइज़ अगर ये यहाँ से दोबारा से बाउंस बैक करके अब ऊपर निकलता है तो फिर आपको हज़ार सात सौ पचास तक का मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है निफ्टी के अंदर। बात कर लेते हैं bank nifty की। तो bank nifty पिछले दो कंटिन्यूसली ट्रेडिंग सेशन से एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम दिखाने के बाद आज का ट्रेडिंग सेशन में एक अच्छी खासी इसने प्रॉफिट बुकिंग डे हाई से ही दिखाई है और जो कि फर्स्ट कैंडल से ही एक इंडिकेट कर रही थी। यहाँ पे इंटरनेट का कुछ इशू है, हाँ ठीक है, यहाँ पे आज इंटरनेट सुबह से ठीक से काम नहीं कर रहा है। तो हाँ, फाइनली यहाँ पे चार्ट ओपन हो गया और थोड़ा सा इसको छोटा करते हैं, ठीक है। हमारे लिए अब सबसे इम्पोर्टेंट लेवल है वो मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पे बता चुका हूँ, वो ये है। इसके ऊपर अगर पाँच मिनट की कैंडल क्लोज हो जाए, आपको सोचना नहीं है, आपको इमीडिएटली बाय कर लेना है, क्योंकि अगर पाँच दस मिनट इस लेवल के ऊपर bank nifty टिक गया, बहुत ही अच्छा यहाँ से पाँच सौ छः सौ पॉइंट का मूवमेंट दिखा सकता है, ठीक है। एग्जैक्टली इसने जो लेवल है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट ही रहेगा अड़तीस हज़ार पाँच सौ का, क्योंकि आज के ट्रेडिंग सेशन में इसने अड़तीस हज़ार चार सौ का हाई बनाया है, जो कि नियर बाय में इसी लेवल पे bank nifty अटक रहा था, उसी लेवल पे आज इसने अटका और वहाँ से ये प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे आई है। अब सबसे अच्छी चीज़ पता है क्या हुई है आज के ट्रेडिंग सेशन में? आज के ट्रेडिंग सेशन में bank nifty ने फर्दर मूव ना करके एक प्रॉफिट बुकिंग दिखाई है, जिससे कि जिन लोगों को ये एक्सपेक्टेशंस था कि वन वे ऊपर भाग जाएगा, वो थोड़े से यहाँ पे डरे होंगे, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा आपके लिए Monday का, वो ये रहेगा सैंतीस हज़ार पाँच सौ। सैंतीस हज़ार के पाँच सौ के ऊपर अगर ये ट्रेड करता रहता है तो फिर हो सकता है ये ऊपर की तरफ दोबारा से निकलने की कोशिश कर सकता है। और ये दोनों लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे। जैसे ये लेवल ब्रेक होते हैं तो आपको सीधा-सीधा यहाँ पे थर्टी नाइन थाउजेंड के ऊपर अगर bank nifty पाँच दस मिनट काम करता है तो मेरे हिसाब से चालीस हज़ार आने में कोई ज़्यादा देर नहीं लगेगी, क्योंकि यहाँ पे अगर बात की जाए बैंकिंग की तो ऑलरेडी सारी बैंकें एक अच्छा परफॉर्म कर रही हैं। इवन कोटक महिंद्रा बैंक के भी रिजल्ट आ चुके हैं जो कि ठीक ठाक से ही रिजल्ट थे। अब सिर्फ एस बी आई रह गया है रिजल्ट के बेसिस पे, तो उसके रिजल्ट आपको अगले वीक में आते हुए दिखाई देंगे। तो bank nifty के लिए जो अब व्यू है वो क्लियर है यहाँ पे। और जैसा कि बजट में एक्सपेक्टेशंस लगा जा, लगाई जा रही हैं कि शायद कुछ नेगेटिव नहीं आएगा, तो अगर नेगेटिव नहीं आता है तो bank nifty के लिए काफ़ी अच्छा मूवमेंट बन सकता है। तो इस पे आप नज़र रखो, इसकी आप कोशिश करो कि थोड़ा सा दूर के ऑप्शंस बाय करके काम करने की, कि अगर यहाँ पे मूवमेंट बन गया तो आपको एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो bank nifty के लिए यहाँ पे क्लियरली जो व्यू है वो आपका पॉजिटिव साइड पे ही मैं रखूँगा, क्योंकि इसमें करेक्शन में इसने कोई पार्टिसिपेट नहीं किया। अभी जो करेक्शन आया तो उसमें पार्टिसिपेट नहीं किया और स्टिल ये अपने हाई के आसपास, जो इसने स्विंग हाई बनाया था अड़तीस हज़ार आठ सौ के आसपास, उसी के आसपास ही ये ट्रेड कर रहा है। तो अगर ये यहाँ से ऊपर निकलता है तो डेफिनेटली इसके लिए जो टारगेट बनेगा वो आपका क्लियरली कट चालीस हज़ार दो सौ का बनेगा। तो इस पर आप नज़र रखो और इसमें थोड़ा सा सेल करने की अपॉर्चुनिटी मत ढूंढना, थोड़ा सा बाय करने की अपॉर्चुनिटी ढूंढना, क्योंकि ये इंडेक्स थोड़ा सा मजबूत दिख रहा है, क्योंकि आप देख रहे हो यहाँ से भी ये गिरा तो, लेकिन ये बहुत धीरे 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 यहाँ गिरा है। तो इसमें जो कंटिन्यूस सेलिंग पहले जो आ रही थी वो अभी फ़िलहाल नहीं आ रही है, तो इस पर आप ज़रूर नज़र रख सकते हो। ग्लोबल मार्केट की बात कर लेते हैं तो एक बार डाउ फ्यूचर देखते हैं कैसा कामकाज कर रहा है। करीब 300 पॉइंट नेगेटिव कामकाज कर रहा है फिलहाल डाउ फ्यूचर, ठीक है। अगर यहाँ पे इंडेसेस फ्यूचर्स में मैं जाता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो यूरोपियन फ्यूचर्स थे जो कि कल दो दो परसेंट ऊपर बंद हुए थे, अभी ऑलमोस्ट दो दो परसेंट नेगेटिव कामकाज कर रहे हैं। हमारा एस जी एक्स निफ्टी सत्रह हज़ार साठ पे काम कर रहा है। डाउ फ्यूचर भी करीब two eighty eight point negative कामकाज कर रहा है और नैस्डैक करीब फिफ्टी टू पॉइंट नेगेटिव कामकाज कर रहा है। अब एक चीज़ यहाँ पे क्लियरली समझ लीजिए, देखो हमेशा अभी पिछले दो दिन से क्या हो रहा था, यूएस मार्केट में गैप अप ओपनिंग मिल रही थी और गैप अप ओपनिंग के बाद प्रॉफिट बुकिंग आ रही थी। आज एक ऐसा ट्रेडिंग सेशन होगा जिसमें कि फेड के डिसीजन के बाद मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग के साथ मार्केट खुलेगा और फिर चांसेस बन सकते हैं कि एक स्ट्रॉन्ग रिकवरी देखने को मिले। हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, बट नॉर्मली क्या होता है, मार्केट बॉटम आउट तभी होने की कोशिश करता है जब मार्केट गैप डाउन खुलता है या फिर बहुत शार्प सेलिंग देखने को मिलती है फर्स्ट टेन टू फिफ्टीन मिनट में, उसके बाद मार्केट रिकवर होता है। कभी भी मार्केट ऐसा नहीं है कि गैप अप खुला हो, गैप अप खुलने के बाद ही ऊपर शॉर्ट अप कर गया, बहुत रेयर चांसेस होते हैं, क्योंकि गैप अप खुलने में क्या होता है, जो सेलर्स होते हैं उनको सबसे पहले अपॉर्चुनिटी क्या दिखती है, बेचने की। और जैसे ही वो बेचना स्टार्ट करते हैं तो फिर मार्केट में कोई बायर इंटरेस्टेड नहीं होता। हाँ, इस चीज़ को आप क्लियरली समझ लीजिए। अगर गैप डाउन ओपनिंग होता है तो बायर को इंटरेस्टिंग दिखता है कि हाँ यार अब तो बाइंग के लेवल्स आ गए हैं, चलो बाय करते हैं। तो जैसे ही वो बाय करना स्टार्ट करते हैं तो जो शॉर्ट सेलर होते हैं वो भी अपना प्रॉफिट बुकिंग और प्लस साथ में थोड़े बहुत शॉर्ट कवर करते हुए दिखाई देते हैं, जिससे मार्केट को एक अच्छा सपोर्ट मिलता है और फिर वो बॉटम आउट हो जाता है। तो ये पूरा व्यू है Monday के ट्रेडिंग सेशन का, तो इस पर ज़रूर नज़र रखिएगा। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधी लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।